जब छह मिनट की देरी से मैदान पर पहुंचे थे saurav ganguli, फिर भी अंपायर ने क्यों नहीं दिया आउट? anjelo Mathews के साथ क्यों हुई नाइंसाफी? शाकिब ने क्यों की ऐसी शर्मनाक हरकत? श्रीलंका के अनुभवी batter anjelo Mathews world cup में बांग्लादेश के खिलाफ मैच के दौरान timeout हो गए। इस तरीके से इंटरनेशनल क्रिकेट में आउट होने वाले वह पहले बल्लेबाज बने। एक बार saurav ganguli भी मैदान पर छह मिनट की देरी से पहुंचे थे, लेकिन अंपायर ने उन्हें आउट नहीं दिया था। आईसीसी world Cup का 2023 का अड़तीसवां मुकाबला सोमवार को श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच खेला गया। इस मुकाबले में ऐसा कुछ हुआ जो फैंस ने पहली बार देखा। इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी बैटर को timeout के जरिए पवेलियन लौटना पड़ा है। श्रीलंका के अनुभवी बैटर anjelo Mathews इस तरीके से आउट हुए। बता दें कि एक बार ऐसा ही कुछ saurav ganguli के साथ होने वाला था, लेकिन वह बच गए थे। दरअसल साल था 2007 का। भारतीय टीम दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ केपटाउन में टेस्ट मैच खेल रही थी। भारत ने तीसरे टेस्ट मैच की दूसरी इनिंग में वसीम जाफर और वीरेंद्र सहवाग के रूप में दो विकेट जल्दी गंवा दिए। अगले बल्लेबाज सचिन तेंदुलकर थे, लेकिन तीसरे दिन फील्डिंग के दौरान मैदान से बाहर चले जाने के कारण सचिन सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट से पहले बैटिंग नहीं कर सकते थे। सचिन के बाद में आने वाले बल्लेबाज वीवीएस लक्ष्मण थे, लेकिन वह शावर ले रहे थे। गांगुली को लग रहा था कि लक्ष्मण की बैटिंग है, इसलिए वह बैटिंग के लिए तैयार नहीं थे। जब उन्हें इस बारे में पता चला तो वह ट्रैक शूट में थे। इसके बाद वह फटाफट ड्रेसिंग रूम में पहुंचे और तैयार होकर मैदान पर आए। गांगुली तीन मिनट से ज्यादा की देरी से मैदान पर पहुंचे थे। इस प्रोसेस में करीब छह मिनट से ज्यादा का समय लग गया था। अब सवाल ये है कि अंपायर ने गांगुली को आउट क्यों नहीं दिया। उस समय साउथ अफ्रीका के कप्तान ग्रीम स्मिथ थे। ग्रेम स्मिथ को इस बारे में पता था कि गांगुली तीन मिनट से ज्यादा की देरी से मैदान पर आए हैं, लेकिन खेल भावना के तहत उन्होंने आउट की अपील ही नहीं की। इस वजह से अंपायर ने उन्हें आउट नहीं दिया। अगर ऐसा होता तो गांगुली इंटरनेशनल क्रिकेट में timeout होने वाले पहले क्रिकेटर बन जाते। anjelo Mathews को आउट इसलिए दिया गया क्योंकि शाकिब ने इसकी अपील की थी। शाकिब अल हसन की इस शर्मनाक हरकत पर आप क्या कहना चाहोगे?